नमस्ते। एक प्रश्न है जो वास्तव में कई लोगों का प्रश्न होता है, मिला हूँ मैं कई लोगों से। श्री अरविंद की एक अद्भुत पुस्तक है, बीज मंत्र के रूप में है और उसका नाम है माता, The Mother. और 1926 के बाद जब एक प्रकार से हम कहें कि श्री अरविंद पीछे चले जाते हैं और माँ को सामने रख देते हैं और आश्रम का भी फॉर्मेशन होता है, तो लोगों ने पूछा कि माँ कौन है, क्योंकि वैसे लोग जानते थे, देख रहे थे, लेकिन जब उन्होंने इतनी, इतना बड़ा संकल्प लिया, इतना, इतनी, इतनी बड़ी बात कही कि अब से माँ सबका कार्यभार संभालेंगी, इसकी कई लोगों को अपेक्षा नहीं थी, कईयों को थी, पर कई लोग थे जैसे मोतीलाल रॉय फॉर एग्जाम्पल, श्री अरविंद के अपने भाई बारिन, इनको बड़ा आश्चर्य हुआ। और भी लोग थे जिनके नाम नहीं लूँगा, लेकिन ये दोनों तो चले ही गए। मतलब मोतीलाल रॉय तो फिर उन्होंने आना बंद कर दिया, बरिंदा चले गए 1930 में, क्योंकि इनको क्या था कि दे हैड इजी एक्सेस, कभी भी वो जा सकते थे श्री अरविंद के पास। तो श्री अरविंद ने कहा अब से माँ के थ्रू तुम आओगे। तो ये कई लोगों को समझ नहीं आई ये बात, और काफ़ी आश्रम के अंदर दो प्रकार के, एक तो जो चैत्य सत्ता से खुले थे उनको कोई समस्या नहीं थी, अमृतदा, नलिनीदा, और वैसे भी उनके लिए श्री अरविंद का वर्ड फाइनल था। और लेकिन कुछ लोग थे जो बुद्धि के मार्ग से कि माता जी यूरोपियन लेडी हैं, ये कैसे आ गई, ये कौन है। तो प्रश्न किए लोगों ने और उन प्रश्नों के आधार पर श्री अरविंद ने कुछ उत्तर दिए। तो माता पुस्तक is a series of letters. तो पहली पुस्तक आती है 1927 में और 1928 में वो बाहर आती है सबके लिए, पर 27 में वो प्रिंट होती है। और उसके साथ साथ उसी समय श्री अरविंद ने एक और नोट लिखा है अपनी हैंडराइटिंग में, कई लोगों को शायद पता हो ना पता हो, श्री अरविंद दो के साथ आइडेंटिफाई करते हैं। एक में लिखते हैं I am the Shakti of Sri Aurobindo alone, वो माता जी के लिए उन्होंने लिखा है, लेकिन उन्होंने अपनी हैंडराइटिंग में लिखा है I am the Shakti of Sri Aurobindo alone, और एक वो पूरा पैसेज है। और दूसरा लिखते हैं I am the god of wealth Kuber, all the riches are with me, क्योंकि अब आश्रम प्रारंभ हो गया है, उनको पता है कि अब धन आना है, तो वो सीधा कुबेर से आइडेंटिफाई करके कमांड करते हैं। और तभी आप देखिए कि आश्रम आज तक ये श्री अरविंद का कमांड है उस समय। तो जब माता जी इसके बारे में पूछा हु इज The Mother, कौन है, तो पहला जो लेटर है, there are two things that alone can in their conjunction, कि दो चीजें हैं जो साथ मिल जाएँ तभी ये अभीष्ट रूपांतरण संभव है, वरना ये असंभव है। अगर उसको पढ़ें तो ऐसे ही प्रतीत होता है। तो पहला चैप्टर जिसमें श्री अरविंद कॉल और ग्रेस की बात करते हैं कि तुम्हारे अंदर में एक कॉल होनी चाहिए। कॉल एग्जैक्टली पुकार नहीं है, पर हम अगर ट्रांसलेट करें तो उस तरह का हमारे अंदर में ये एक, एक अभीप्सा कह लें, aspiration, fixed and unfailing aspiration that calls from below. वो नीचे से उठती है और फिक्स्ड है, वो अनफेलिंग है, मतलब कुछ भी हो जाए जीवन में, संकल्प ऐसा हो कि संसार में सब कुछ उलट पुलट हो जाए, चाहे बाहर या हमारे भीतर या बाहर की जिंदगी में या हमारी जिंदगी में, लेकिन हम कॉल करते रहेंगे। यानी अगर पूरा संसार रूपी महल गिर पड़ा और हम रबल के अंदर दबे हुए हैं लेकिन सांस चल रही है, तो हम माँ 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 पुकारेंगे। ये है fixed and unfailing aspiration that calls from below. And the supreme grace from above that answer. यहाँ श्री अरविंद क्वालिफाई करते हैं ग्रेस को सुप्रीम ग्रेस। माता जी इस बात के बारे में बताती हैं कि ग्रेस कई प्रकार की, एक ग्रेस है जो आप सहायता करती है, कष्ट में है व्यक्ति। सुप्रीम ग्रेस इज उसका जो फरमान है, उसका जो एक्शन है, इट इज, उसको कोई चीज नहीं नेगेट कर सकती है, सुप्रीम ग्रेस। तो उसमें जब हम पढ़ते हैं कि कंडीशंस क्या है ग्रेस की, तो पहला तो बड़ा अच्छा लगता है, कॉल है, एस्पिरेशन करना और ग्रेस आंसर करेगी। फिर आता है कि grace will not act under these conditions, grace के लिए यह कंडीशन चाहिए, वह कंडीशन चाहिए। तो कई लोग पढ़ने के बाद पहला चैप्टर बंद कर देते हैं, <laughs> घबरा जाते हैं, भयभीत तो उठते हैं, ये तो हम फुलफिल नहीं कर सकते। साथ में ये भी आता है कि तुम्हें ये आगे उसके कि इतना काफ़ी नहीं है कि तुम्हारा माइंड रिस्पॉन्ड कर रहा है, तुम्हारा हार्ट रिस्पॉन्ड कर रहा है, साइकिक रिस्पॉन्ड कर रहा है, तुम्हारी बाहर तक की सत्ता, आमूल चूल सब कुछ रिस्पॉन्ड करना चाहिए। तो जब एक आम व्यक्ति पढ़ता है तो वो पहले ही गिव अप कर देता है कि ये तो इसके आगे हम बढ़ नहीं सकते। तो फॉर्चुनेटली माता पुस्तक पर श्री अरविंद से भी प्रश्न है किए हैं लोगों ने और माता जी से भी प्रश्न किए। तो ये पर्टिकुलर विषय माँ से पूछा है किसी ने कि माँ ये तो कंडीशन हम कभी फुलफिल ही नहीं कर सकते, तो ग्रेस हमसे रिसीड कर जाएगी क्या? उसमें एक, एक जगह है जहाँ ऐसा लगता है कि ग्रेस हमसे रिसीड कर जाएगी, कि do not blame the grace. तो माता जी कहती है नहीं, श्री अरविंद ये नहीं कह रहे हैं। और मैंने भी जब उनका आंसर पढ़ा, फिर से उस पैसेज को पढ़ा, देन आई रियलाइज कि जो वो कह रहे हैं वो बहुत ही डिफरेंट चीज कह रहे हैं।
फ़ोन पे अगर निकालोगे तो I just read The Mother first हो। तो उसमें माता जी कहती हैं कि ग्रेस तो रहेगी तुम्हारे पास, ग्रेस नहीं चली जाएगी। ये कंडीशंस ये नहीं है कि ग्रेस ही नहीं आएगी, तुम, तुमने ए बी सी डी ये कंडीशन फुलफिल नहीं की तो grace will not be there. ये कंडीशन इसलिए है कि ताकि ग्रेस का जो एक्शन है वह तुम्हारे ऊपर पूरी तरह कार्य कर सके। तो फिर किसी ने पूछा तो क्या मान लो हमारे अंदर बुराइयाँ हैं, कठिनाइयाँ हैं, तो ग्रेस नहीं आएँगी? बोली नहीं, लेकिन पहले वो तुम्हारी बुराई को दूर करेंगी, तुम्हें सचेत करेंगी, उसके कॉन्सिक्वेंसेस से ले जाएँगी। तो कहते हैं कि ये एक लंबी प्रोसेस हो जाएगी। सो, अगर तुम खुले हुए हो फुलफिलिंग द कंडीशंस, तब वो action will be much faster. वो रोग के बारे में भी Sri Aurobindo ने यही कहा कि अगर तुम भगवान को बुला रहे हो लेकिन तुम्हारे अंदर ये डाउट्स हैं तो ग्रेस आएगी, लेकिन action will be far more difficult. तो यहाँ पर उसकी बात है, but the supreme grace will act only in the conditions of the light and the truth. It will not act in conditions laid upon it by the falsehood and the ignorance. तो किसी ने पूछा कि falsehood and the ignorance की क्या कंडीशंस है? मैं तो ग्रेस पर तभी विश्वास करूँगा यदि हमारे जीवन में मुझे ये चीज चाहिए वो हो जाए, मुझे घर चाहिए वो मिल जाए, मेरे बच्चे का दाखिला हो जाए, तब मैं मानूँगा। तो this is a condition of falsehood and ignorance. सत्य के विधान में हो सकता है कि ये नहीं स्वीकार्य हो फॉर वॉट एवर रीजंस। तो आप ग्रेस के ऊपर ये कंडीशंस नहीं लगा सकते। यहाँ इसकी बात हो रही है कि conditions laid by the falsehood and the ignorance की ग्रेस एक्ट करना है, इस तरह से एक्ट करना है, ऐसे एक्ट करना है, you can not do that. अगर हम ये नहीं ये कर रहे हैं तो हमारे अंदर विश्वास की कमी है। <clears throat> For if it were to yield to the demands of the falsehood, it would defeat its own purpose. कि हमें ये मिरेकल दिखा दो, वो दे दो। माता जी से किसी ने पूछा था आप मिरेकल्स क्यों नहीं दिखाते हो? कहते कि दिखाते हैं, माँ Sri Aurobindo ने बहुत मिरेकल्स किए हैं, लेकिन एक प्रकार की मिरेकल हैं जिसमें वाइटल फोर्सेस को यूज करना पड़ता है जो फॉल्सहुड लाती है और हम उनके पक्ष में नहीं है क्योंकि उनको बढ़ावा देता है। मान लीजिए किसी ने कहा कि माँ आप तो सर्वज्ञ हो, सर्वशक्तिमान हो, मुझे खूब सारा धन चाहिए। ये नहीं कि भगवान देंगे नहीं देंगे वो अलग बात है, लेकिन योग के पॉइंट ऑफ व्यू से आप ये, ये अगर अपेक्षा करोगे और ग्रेस यील्ड करती जा रही है, मुझे इस कमेटी में सिलेक्शन दिलवा दो, तो वो तो फिर they are not the right way to respond. तो यहाँ नेक्स्ट उसमें आ रहा है, these are the conditions of the light and truth, the sole conditions under which the highest force will descend. हो सकता है ये भी करेगी, <laughs> grace can do all this and will do, लेकिन this is not yoga of transformation के लिए there are conditions.
And it is only the very highest supramental force descending from above and opening from below that can victoriously handle the physical nature and annihilate these difficulties. यदि हम तमाम तरह की चीज़ों के प्रति खुले हैं तो वो हाईएस्ट सुप्रामेंटल ग्रेस नहीं कार्य कर सकती, क्योंकि अगर वो प्रेशर डालेगी तो या तो हमारे अंदर की सारी चीज़ें निकलने लगेंगी और सारा सिस्टम अस्त व्यस्त हो जाएगा। लोग हैं जिनकी, जिनका हु लॉस देयर हेड, उनमें से एक तो फेमस केस है जिनके अंदर वन ऑफ द फोर, मतलब चार जो एस्पेक्ट्स हैं डिवाइन के, जो पिलर्स हैं इमॉर्टैलिटी के, उसमें एक थे तिरुपति, जिनके अंदर फेथ का डिसेंट होना था, लेकिन वो नहीं संभाल पाए तो विक्षिप्त हो गए। तो इसलिए, अ, देयर आर कंडीशंस, इस कारण से जरूरी है। There must be a total and sincere surrender. Surrender मतलब अब तुम्हारी जिंदगी जैसे आप बताओगे वैसे मैं चलूँगा। In short, there must be an exclusive self opening to the divine power, कि चलो थोड़ा यहाँ भी चले जाएँ, वहाँ भी चले जाएँ, यहाँ भी मन्नत ले लें, वहाँ भी, अ, दस लोगों से मिल लें, तो that is not the exclusive opening to the divine power. There must be a constant and integral choice of the truth that is descending. कि ट्रुथ तो आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा हम अभी पुरानी वाली रसमलाई को भी चख लें, तो फिर भगवान वो करेंगे, हमारे उनका तरीका है अपना। आप रसमलाई खाओगे लेकिन मुँह के अंदर स्वाद खराब हो जाएगा या अपच हो जाएगा। <laughs> He will do it that way. A constant and integral rejection of the falsehood of the mental, vital and physical powers. तो मेंटल फॉल्सहुड क्या है? व्यूज, ओपिनियंस। मेरा व्यू तो ऐसा है, नहीं माँ श्री अरविंद ने ऐसे क्यों लिखा है, मेरे विचार से तो ऐसा होना चाहिए। तो इट इज लाइक सेइंग भगवान आपको हम मानेंगे, हम टर्म्स डिक्टेट करेंगे, आप उसके अनुसार चलो। अगर इसको क्लैरिटी से देखें तो if you do according to my mental views and ideas, तब तो आप भगवान हो, वरना नहीं है। ये माइंड के फॉल्सहुड्स है। हार्ट के हैं कि भाई मेरे जितने लोगों से मैं जुड़ा हूँ, अटैच्ड हूँ, उन सबकी आप देखभाल करो, तब तो मैं मानूँगा, साथ में चलूँगा। मतलब कंडीशंस हम डाल रहे हैं, कंडीशंस। तो यहाँ श्री अरविंद कह रहे हैं तुम कंडीशंस डाल के अगर भगवान से भक्ति करोगे, इसको अगर अब सार इसका देख ले तो एक, अ, शब्द में हमको अहेतुकी भक्ति करनी है। ये नहीं कि श्री अरविंद बताते तीन प्रकार की भक्ति, जिसमें एक में माइंड अपने व्यू पॉइंट से चलना चाहता है, लेकिन साथ में वो कि भाई मैं तो थोड़ा रजनीश को भी पढ़ूँगा, मैं थोड़ा इसको भी देखूँगा, थोड़ा मैं साईं बाबा आश्रम भी जाऊँगा। अब जिसकी श्रद्धा है वो जब वो अलग बात है, लेकिन इस योग में एकनिष्ठ होके चलना है, सुप्रामेंटल फोर्स की बात है। अदरवाइज ठीक है, सबको अपनी अपनी स्वतंत्रता है। उसी प्रकार से हार्ट की मैं तो अपने हिसाब से अपनी स्ट्रिंग्स को टाइट रखूँगा। आप रख सकते हैं, लेकिन मूल में, केंद्र में माँ को, और वो कहीं पर वो जगह नहीं जानी चाहिए। और उसी तरह से फिजिकल नेचर कि मेरी जो आदतें हैं, मेरी जो हैबिट्स हैं, मुझे तो स्मोकिंग की आदत है, मुझे ड्रिंकिंग की आदत है, यहाँ रहे हैं ऐसे लोग, और उनके साथ भी माँ ने अपना संबंध जोड़ा है। एक व्यक्ति थे जो मुझसे मिले, कहते हैं ये सब जो लोग बोलते हैं ना माँ के बारे में वो सही नहीं है। तो मैंने कहा अच्छा क्या सही है? कहते हैं मैं जानता हूँ ना, तो क्या सही है आप बताइए। कौन थे वो? प्रणब दा के भाई। और दोनों एक दूसरे से आंख नहीं देख सकते थे। कहते वो दादा ये सब बोलते हैं ऐसा नहीं है। तो <laughs> तो मैंने कहा क्या, क्या फिर आपका क्या अनुभव है? कहते कुछ नहीं, मुझे तो माँ पैसे देती थी कि तुम जाके ड्रिंक कर लो। तो मैंने कहा कुछ तो आप आधा सत्य बोल रहे हो। कहते हाँ, कहती थी घर में ड्रिंक करो, बाहर मत जाना। मैंने कहा अब माँ इसलिए कर रही थी कि आप बाहर जाके <laughs> करोगे तमाशा, आपकी इतनी, लेकिन अब दादा मतलब सो सरेंडर्ड, तो उन्होंने साथ में आपका भी ध्यान रखा, परिवार का ध्यान रखा, लेकिन आपके साथ ऐसा व्यवहार किया। लेकिन इसको हम ये नहीं कर सकते कि ये डिवाइन का वे है कि हम कुछ भी करेंगे और भगवान हमारे साथ रहेंगे। रहेंगे, माता जी ये भी कहती फिर भी रहेंगे, लेकिन आप कठिनाई क्रिएट करते जा रहे हो अपने ही रूपांतरण में। तो यहाँ बात केवल उसकी है। और इसीलिए टू सम इट अप, माता पुस्तक अगर पहला चैप्टर पढ़ ही लिया है तो एक कहावत कही जाती है कि तिल तिल मत जलो, पूरा जल जाओ। तो लास्ट चैप्टर तक पढ़ लो, पहला चैप्टर पढ़ोगे तो घबरा जाओगे, ये कईयों के साथ होता है। दूसरा चैप्टर पढ़ोगे तो अच्छा ये करना हमको, करना क्या है, लोग पूछते करना क्या है, करना क्या है। Chapter two of the Mother में सब लिखा है क्या करना है, एस्पिरेशन करना है, रिजेक्शन करना है, सरेंडर करना है। तीनों का अर्थ क्या है, क्या क्या एस्पिरेशन कैसी होनी चाहिए, क्या रिजेक्ट करना है और सरेंडर कैसा होना चाहिए, पूरा विस्तार से बताया गया है। तो लगता है मे बी डुएबल है, ये तो किया जा सकता है। तीसरे चैप्टर पे आओगे तो लगेगा अद्भुत चैप्टर है। When the grace of the Divine Mother is with you, what is it that you need to fear? उसमें तो केवल तीन बातें करते हैं, फेथ, सिंसेरिटी एंड सरेंडर। लेकिन फेथ कैसा होना चाहिए, सिंसेरिटी का क्या अर्थ है और सरेंडर कैसा होना चाहिए, बस इसकी बात करते हैं। और कहते हैं एक बार तुम्हारे अंदर ये चीज़ स्थापित है तो Divine Mother की शक्ति तुमको हर चीज़ से ले जाएगी, कोई चीज़ तुमको मार्ग में अल्टीमेटली बाधा नहीं बन सकती है। तो वो चैप्टर पढ़िए तो बड़ा आनंद आता है। कोई आदमी कितने भी भय में हो, जब वो ये पढ़ता है कि the more complete your faith, sincerity and surrender, the more will grace and protection be with you. And when the grace and protection of the Divine Mother are with you, what is there that can touch you और whom need you fear? तो लेकिन यहां पर प्रारंभ में कहा है द मोर कंप्लीट, तो Sri Aurobindo करुणा में बन के कहते हैं a little of it even will carry you through all difficulties, obstacles and dangers.
Surrounded by its full presence, you can go securely on your way because, because it is hers. Careless of all menace, hostile forces, adverse forces, don't worry about it. Just हमें ये देखना है कि हमारा समर्पण और होता जाए, बाकी वो संभाल लेंगे। Careless of all menace, unaffected by any hostility, however powerful, whether from this world or from worlds invisible. तीसरा चैप्टर, चौथे पर जब जाएँगे तो और थोड़ा ठीक है, अब हमें धन के साथ हम कैसा करें संबंध, सिंपल है। फिर पांचवे पे कर्म की बात होती है, और छठे में तो भगवान के वो चारों रूप Divine Mother के बड़ा आनंद आता है। लास्ट में जब जाते हैं तो पहले चैप्टर का अंतिम सूत्र मिलता है, और वो अंतिम सूत्र क्या है? It is very simply this. Sri Aurobindo कहते हैं कि माँ को साइकिक विजन से फील करो, but be on your guard and do not try to understand and जज the Divine Mother by your little earthly mind that loves to subject even the things that are beyond it to its own norms and standards. One of the commonest, सबसे बड़ी जो कॉमन चीज होती है, भगवान हमको टेस्ट कर रहा है, उनको सब पता है हमारे बारे में, हमसे कहीं ज़्यादा पता है, उनको पता है हम कितने पानी में हैं। <laughs> भगवान टेस्ट करेगा तो हम कहीं नहीं खड़े हो सकेंगे, तो उनको ठीक पता है, उनको बस इन्वोक करते जाना है। तो फिर वो ये एक एग्जाम्पल है, कई ऐसे एग्जाम्पल आते हैं कि अच्छा ये क्यों हुआ, ये कैसे हुआ। हमें ये स्वीकार करना है कि हमको नहीं आता। It's a wonderful state to be in. Actually ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लेके सिर पे हमको आता है, हमको आता है, नहीं आता है भाई, सिंपल। जब हम इस भाव से प्रारंभ करते हैं जीवन की हमको नहीं आता है, तब हम ज्ञान के लिए तैयार होते हैं। लेकिन अगर ये हमको तो आता है, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, ऐसा क्यों नहीं हुआ, वैसा क्यों हुआ, इसके साथ ऐसा क्यों हुआ, मेरे साथ ऐसा क्यों नहीं हुआ, ये सब चीज़ें किनारे रखनी। तो do not जज the human mind shut in its in the prison of its half lit obscurity cannot follow the many sided freedom of the steps of the divine Shakti. उनको आप किसी नियम में नहीं बांध सकते। इन्फिनिट फ्रीडम है स्पिरिट की। इवन कोई उनको अपोज कर रहा है तो हम ये मान के चलना चाहिए भगवान ने अपने आप को वेल करके रखा है। सो जाना ही जिन राम जना ही। अब भगवान ने नहीं अभी उसको रिवील करने का अगर प्रयास नहीं चाहते हैं कि अभी रिवील हो तो ठीक है। तो सारी एक दूसरी टेंशन चली जाती है कि दूसरों को भी हमको कन्वर्ट करना है या चेंज करना है, हमारे जो जान पहचान के लोग हैं वो भी मुड़े। All this is absurd.
मुड़ेंगे नहीं मुड़ेंगे ये हमारी समस्या है ही नहीं। हमारी समस्या केवल हम हैं, और जिस दिन हम जान जाएँगे कि हमारी समस्या वास्तव में भगवान की समस्या है, क्योंकि हम तो नहीं जानते अपने आप को, तो फिर भगवान एक्ट करते हैं। लेकिन केवल ये कह के नहीं, हाँ हमारी समस्या भगवान की समस्या है। हमको जैसे एक मरीज जाता है डॉक्टर के पास और कहता है मेरा इलाज करो, और जाके अगर वो वैसा कहे जैसे मेरे पास कुछ लोग आते हैं कि मेरी ये प्रॉब्लम, तो मैं जब लिखने शुरू करता हूँ, नहीं नहीं हमको एलोपैथिक दवाई नहीं चाहिए, तो अच्छा क्या चाहिए, होम्योपैथी चाहिए, तो मैं बताने वाला हूँ किसके पास, नहीं हमको कोई दवाई नहीं चाहिए। तो मैं सुनता रहता हूँ, मैं कहता हूँ मैं करूँ क्या, लास्ट में कहते हैं हमको कुछ पैरासीटामोल लिख दीजिए जरूरत पड़ी तो। तो अब <laughs> ठीक है, मेरा काम आसान हो गया, मैं पैरासीटामोल लिख के आपको भेज रहा हूँ, मैं क्यों ज़्यादा बच्ची करूँ। तो भगवान के पास हम मरीज हैं, हम जाके उनको कि हम बड़े सर्वशक्तिमान हैं, हम तो ये दवाई नहीं लेंगे वो दवाई नहीं लेंगे, हम तो अपने आप ठीक हो जाएँगे। भगवान कहता है ठीक है चलो। तो हमको भगवान के पास ऐसे अपने आप को प्रस्तुत करना है कि हम कुछ भी नहीं है, आप हैं सब कुछ, आप बताइए हम क्या करें क्या नहीं करें, किस तरह से चलें। तो वो उंगली पकड़ के हमको सिखाएँगे चलना। हम हजार बार गिरेंगे लेकिन वो एक हजार एक बार उठा करके हमको ले जाएँगे। लेकिन जहाँ ये अभिमान आएगा कि हमें पता है, तो वहाँ पे तो bewildered by the swift alterations of her many different personalities, her making of rhythms and a breaking of rhythms, her accelerations of speed and her retardations, her varied ways of dealing with the problem of one and of another, her taking up and dropping now of this line and now of that one, and her gathering of them together, it will not recognize the way of the supreme power when it is circling and sweeping upwards towards the maze of the ignorance to a supernal light. ये भारत के अध्यात्म का सदैव ये चिंतन रहा है कि जब गुरु है तो उनको पूरी तरह समर्पित करो। Don't try to जज the master, the worst thing to do in life. हमारे माइंड में क्या इतनी क्षमता है, हम किस बात किसकी कर रहे हैं, जिस शक्ति से जिस ज्ञान से ये संपूर्ण ब्रह्मांड, ये तो केवल मटेरियल क्रिएशन है, देवी देवता जिनसे प्रकट हुए हैं, हम उनको जज करने की प्रयास कर रहे हैं। हम तो अपनी नाक के आगे क्या है नहीं जानते। कोई जब भगवान को जज करने लगता है तो एक आध बार ऐसी एक्सरसाइज देनी चाहिए। अच्छा चलो हम थोड़ा ऐसी बात करें जरा, ये तारे दिख रहे हैं, हाथ दिख, दिख रहे हैं, थोड़ा बताओ कि पुच्छल तारा वो नॉर्थ स्टार कहाँ है, ये कॉमन नॉलेज है, आप देखो कितनी कठिनाई होगी बताने के लिए। और वो जो चमचमा रहा है ये नहीं जानते, कल क्या होने वाला नहीं जानते, लेकिन भगवान की मंशा हम जरूर <laughs> जानते हैं। तो यहाँ पर हमको भगवान अपनी जगह, लेकिन Sri Aurobindo is a perfect gentleman, वो ऐसे नहीं कहेंगे चुप रहो तुम लोग फॉलो, वो शांति से समझा रहे हैं, ये परफेक्ट जेंटलमैनलीनेस है। तो वो इस तरह से कहते हैं भाई तुम नहीं समझ पाओगे। Avoid also the error of the ignorant minds demand on the divine power to act always according to our crude surface notions of omniscience and omnipotence. कल यही बात हो रही थी, हरिवंश राय बच्चन जी आए दर्शन करने के लिए किसी ने कहा था, रात को पता चला उन्हें माँ को जुकाम हो गया है तो बालकनी दर्शन नहीं होगा, चले गए। <laughs> कि भगवान तो ओमनीपोटेंट हैं, उनको जुकाम कैसे हो सकता है? ये हमारी शुद्रता है। बड़े कवि हैं, लेकिन एक बड़ा महान कवि होना और एक योगी होना दोनों में बहुत अंतर है। तो यहाँ पर वो For our mind clamours to be impressed at every turn by miraculous power and easy success and dazzling splendour, otherwise it cannot believe that here is the divine. तो ये सब है। और लास्ट में Sri Aurobindo स्पष्ट कर देते हैं, the mother's power and not any human endeavour and tapasya can alone rend the lid and tear the covering and shape the vessel and bring down into this world of obscurity and falsehood and death and suffering, truth and light and life divine and the immortal's ananda. अब कनेक्ट करें हम तो ये सब क्यों वो बता रहे हैं? ताकि हम खुले रहें माँ की पावर के प्रति। लेटर्स ऑन योगा में इसी बात को बड़े सिंपली कह देते हैं, कहते हैं कि remain open to the mother, be receptive to her. फिर उन्होंने देखा कि मेरे बच्चे तो ये भी नहीं करने के लिए तैयार हैं। लव The Mother, हम तो समझते ही नहीं है लव क्या है, क्योंकि हम सेल्फ लव को ही जानते हैं। तो Sri Aurobindo कहते हैं remember that the mother loves you, base your life on only this truth and all will be fine. केवल इतना याद रखो कि माँ तुम्हें प्यार करती है। तो ये चैप्टर 1 चैप्टर 6 से लिंक होता है कि वो इसलिए हमको ये सब बता रहे हैं कि बच्चे तुम्हारे जीवन में कॉम्प्लिकेशंस ना हो। जैसे कोई एक पिता समझाता है अपने बच्चों को, देखो तुम उधर जाओगे ना नुक्कड़ पे, वहाँ एक काला नाग बैठा है, देखो तुम उधर जाओगे ना तो वहाँ पर गुंडे हैं, देखो तुम इधर जाओगे ना दलदल है। तो हम कहेंगे ये क्या है, आप हमको फ्रीडम दे रहे हैं कि हमको <laughs> कंडीशंस दे रहे हैं? तो अंत में पिता कहते हैं ठीक है ओके, लेकिन तुम मम्मी को बता के जाओ। <laughs> ये कह रहे हैं, ये नहीं कह रहे कि तुम जाओगे तो, लेकिन काला नाग डसेगा तो समस्या तो होगी, करें, करेंगी इलाज वो, इसलिए वो कंडीशंस है। वो भय खाने के लिए नहीं है, ताकि हमारी जो, उम, अध्यात्म की यात्रा है सुचारू रूप से चले, बहुत सारे चेन पुल ना हो, डिरेलमेंट ना हो गाड़ी का, एक्सीडेंट्स ना हो। इसलिए Sri Aurobindo हमको एक करुणा में पिता की तरह अति करुणा से बता रहे हैं कि देखो ये कंडीशंस हैं, ये नहीं कि कंडीशंस अप्लाई। यही वाक्य को देखो, कई बार ये समस्या होती है कि जब अगर हम इसी को वाक्य को एक तरह से पढ़ेंगे तो ऐसा लगेगा कि बड़ा डरा रहे हैं Sri Aurobindo कि Do not imagine that truth and falsehood can stay. दूसरा, do not imagine that truth and falsehood can stay together. ये अब ये रिटर्न वर्ड की यही समस्या होती है, क्योंकि रिटर्न वर्ड में हम उसमें भाव जो ध्वनि के साथ आता है वो हम डालते हैं। तो कोई आदमी जब बड़ा स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनेरियन है ना, तो आपने देखा होगा आश्रम में वो लिखा हुआ है ना बीच स्टेयर केस पर क्लिंग टू ट्रूथ। मैंने भी किया है ये क्लिंग टू ट्रूथ लिख करके एक बड़ी लंबी चौड़ी चिट्ठी लिखी है, भयानक चिट्ठी। <laughs> और किसको लिखी, क्या परिणाम हुए नहीं बोल रहा हूं मैं। माता जी की इस पर एक कन्वर्सेशन है। माँ कहती हैं क्लिंग टू ट्रूथ, देखो मुझे आके कहते हैं कि Sri Aurobindo ने चैप्टर वन में लिखा है क्लिंग टू ट्रूथ, आप स्वयं उस व्यक्ति को क्यों प्रश्रय दे रही हो, वो तो फॉल्सहुड में है। अब आप देखेंगे, उसको सुनेंगे ना, शी लाफिंग, कहती समस्या क्या है ना कि सब ट्रूथ को अपने अपने हिसाब से समझ रहे हैं। और फिर आगे कहती है सब अपने अपने हमाम में नंगे हैं, this is this how she explains, लेकिन वो दूसरों को देख रहे हैं, अपने आप को नहीं देख रहे हैं। तो कहती मैं क्या करूं। फिर वो थोड़ी देर सोचती, फिर कह, सोचती मतलब पेंसिव हो जाती, फिर कहती मैं क्या करूं, मैंने ही कह दिया cling to truth. If you read it you will laugh. She laughing and saying मैं क्या करूं, मैंने ही लिख दिया क्लिंग टू ट्रूथ। अब वो उसको पकड़ के बैठे हैं, तो लास्ट में डिसाइपल कहता है ओके ट्रूथ क्या है। <laughs> माँ कहती है कोई आदमी है जो समझता है कोई नॉनवेज खा रहा है तो वो ट्रूथ में नहीं है, ये माँ की वाणी है। कोई समझता है किसी का फ्रेंड है, कोई फ्रेंडशिप है तो वो ट्रूथ में नहीं है। ये दो उदाहरण देती हैं। कहती है अब वो सब अपने अपने हिसाब से ट्रूथ को समझ रहे हैं। तो किसी ने कहा कि माँ अच्छा ट्रूथ है क्या, तो माँ कहती एक ही शब्द है जो उसको करेक्टली एक्सप्रेस करता है और वो है धर्म। माँ की वाणी है। कहती मानव उसमें ये शब्द ही नहीं है ट्रूथ को एक्सप्लेन करने के लिए। फिर माँ कहती उसको फिक्स मत करो, हर किसी के अंदर वो उद्भासित होता है। यदि तुम्हारे अंदर सिंसियर चाह है कि इस पर्टिकुलर, क्योंकि ट्रूथ एक फिक्स्ड जेलर की तरह नहीं खड़ा है, दिस ट्रूथ दिस ट्रूथ अपने आप को इन्फिनिट है, फ्री है और प्लास्टिक है। वो हर क्षण अपने आप को उद्घाटित करता है। आज इस समय ये ट्रूथ है, next moment it may change depending on conditions change हो जाए अगर हमारी। तो सत्य को कहती है if you are sincere to know you can not define it. जैसे ही डिफाइन करोगे आप उसको एक फिक्स्ड फॉर्मूला में डाल रहे हो, लेकिन अगर जानने की चाह है तो अपने आप को प्रकट करेगा तुम्हारे अंदर। तो यहाँ जो बात हुई ट्रुथ और फॉल्सहुड की, falsehood is easy to define और करना चाहिए। फॉल्सहुड क्या है? वह सब जो भगवान को अपोज करता है। अब वो भी क्या है, एक एक व्यक्ति की यात्रा में अलग अलग ढंग से वो प्रकट होता है। वह सब जो अपोज करता है भगवान को, और उसका सबसे जो डेंजरस रूप है वह है इमिटेशन ऑफ ट्रूथ।
इमिटेशन ऑफ ट्रूथ, ये नलिनीदा की वाणी है। एक होता है जो ओपनली अपोज कर रहा है, वहाँ आपको पता चल रहा है। जो हम जब मेडिकल कॉलेज में थे तो बाद में लोग कहते हैं भैया पता कैसे करें, दस परसेंट सांप होते हैं जो पॉइजनस होते हैं, नाइन्टी परसेंट तो नॉन पॉइजनस हैं, कैसे पता करें? तो एक प्रैक्टिकल चीज़ कही जाती थी, मान के चलो कि सब पॉइजनस है। It's a practical thing. तो कई बार हम लोगों को ये एक लेना पड़ता है, ये एक स्टैंड लेना पड़ता है। तो फॉल्सहुड क्या है? वो जो इमिटेट करता है, अब वो दिख रहा है हार्मलेस सा, लेकिन कौन जाने कि उसके अंदर विष है कि नहीं है। दिख रहा है, आपने पूरी किताब पढ़ी हुई है कि ये तो नॉन पॉइजनस है। अब असल टेस्ट तो वो अगर काट लेगा तो आपको पता चलेगा कि ये पॉइजनस है। <laughs> तो इसी प्रकार से कई चीज़ें जो इमिटेट करती हैं ट्रुथ को, इसीलिए साधु संन्यासी इनसे बड़ा बच के रहना चाहिए। माता जी ने कहा है खासकर सन्यासियों से, क्योंकि संन्यासी क्या करते हैं, अपनी चेतना में कई चीज़ें दबा के रखते हैं, और आप उनके संपर्क में आएंगे ना तो वो अंदर से निकलती हैं चीज़ें जो बड़ी कई बार भयानक चीज़ें होती हैं। आप तो बाहर से देख रहे हैं कि गिरवा वस्त्र हैं, हम लोग बहुत ईजिली कैरिड अवे हो जाते हैं, लेकिन we don't know what is hidden inside. ये नहीं कि सब लोग एक जैसे होते हैं, पर वन शुड बी कॉन्शियस, खास कर जहाँ वो इमिटेट कर रहा है सत्य को या दिख रहा है जैसा। तो और सावित्री पे बहुत बड़ा डिस्क्रिप्शन है। Falsehood it's easy to understand, but truth infinite freedom में जीता है और उसकी एक अपना अपने आप को प्रकट करता है डिपेंडिंग ऑन हमारे स्टेज ऑफ इवोल्यूशन में। वही सत्य जो क्षत्रिय के लिए एक प्रकार से, वही ब्राह्मण के लिए अलग तरह से होगा। Sri Aurobindo ये एसेज ऑन द गीता में स्पष्ट करते हैं कि हम लोग के कंसेप्ट होते हैं ड्यूटी का, कि गीता केवल कह रही है ड्यूटी के लिए, कहती नहीं, अगर बुद्ध ने पूछा होता श्री कृष्ण से, या विवेकानंद ने पूछा होता, या श्री रामकृष्ण ने पूछा होता कि भाई मुझे क्या करना चाहिए, तो श्री कृष्ण ये नहीं कहते उनको कि नहीं तुम युद्ध लड़ो। उनको कहते कि भगवान की खोज में अगर सब कुछ बॉन फायर में चला जाए तो उसको डाल दो, स्वाहा कर दो, and be in search of God. तो ट्रुथ को डिफाइन करके फिक्स नहीं करना चाहिए। यही गलतियां रिलीजन्स ने की है और उसका दुष्परिणाम हम लोग देख रहे हैं। नमस्ते।